नमस्कार दोस्तों मूरली दरफार्मी यूट्यूब में आपका स्वाकत है तो आज हम इस ट्रेक्टर में म्यूजिक सिस्टम लगाने वाले हैं तो कैसे लगाते हैं और कम खर्चे में अच्छा म्यूजिक सिस्टम कैसे लगाए मैं आपको बताऊंगा और सारा कनेक्शन भी बताऊंगा और म्यूजी सिक्स्टेम की है को प्राइस है ओभी मैं बताने वाला हूँ तो पेले मैं आपको बता दू होre सब्सक्राइब देख सकते हैं आप देख सकते हैं अब दन्य सब्सक्राइब तरह से अब देख सकते हैं यहाद दोनों साइट बो conviction कि तब पर огранич बंढ़ एक देख सकते हैं और यह इसकी एंप्लिफायर है देख सकते हैं तो फिले हम इसकी प्राइस की बात करें तो यह एंप्लिफायर और दो स्पीकर में 2000 में खरीदे है और साथ में थोड़ा बहुत जो स्वीच फ्यूज और यह सा जो वायर है वह साथ में आ गया था 2000 में तो और इसका जो खर्चा है वह में यह दो पटी और यह हमने एक बोक्स बनाया है इस एंप्लिफायर को रखने के लिए तो थोड़ा बहुत इसका खर्चा आ जाएगा बाकी जो कनेक् है वह हम खुद कर लेंगे तो कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ पहले हमें पावर सप्लाय देखते हैं कहां से लेना और कैसे तो अब देख सकते हैं पहले हमने यहां एक स्वीच लगाई है यह स्वीच हमने अलग से लगाई है तो यह स्वीच है इस एंप्लिफायर को हमारा देने के लिए तो हम पावर किया से लगे यह कि यह देखी हो नेने जो हमारा। की जो की आती है इसमें यह पार सप्लाइका है वहासे लिया है और ओच में तीन वाइर है उसमें एक मेन जो आता है वो पावर सप्लाइ का है और दो जो दूसरे होते हैं उसमें एक सेलफ जबंप को सेलफ एक बार चावी गुमाते है तब जो डेश्बॉड और जो लाइट होती है फंक्शन के लिए उसका है तो में उसमें लगाना है क्योंकि अब काम करेगा इसलिए हमने यहां से लगाई है डाइरक आप बेटरी से जो सप्लाय देंगे तो उससे क्या होगा अगर आप यह स्विच को चालू करेंगे तो बीना चाबी के भी यह music system चालू हो जाएगा इसलिए हमने यहां लगाएंगा जिससे चाबी हो तभी वो चालू हो सकता है और यह हमने इसका positive ले लिया अब देख सकते हैं फीच में और यहां से हमने जो wire लगाया इसके बीच में एक fuse लगाया जिससे इंप्लीफाय है उसको कोई नुक्सान नहों और अभी आप देख सकते हैं मैं यहां से connection में आपको दिखा दाओ और जो negative है वह आप कहीं भी बोडी में ट्रेक्टर की बोडी में लगा सकते हैं यहां लगा दिया है negative में तो हमने क्या किया इसकी जो conduit wire है ट्रेक्टर की उसी म में ही हमने power supply का जो wire है वो लगा दिया है तो आप देख सकते हैं मैं आपको इस तरफ से देखा दो तो हमने इस conduit में लगा दिया देख सकते हैं नीचे से यहां से हमने लगाया और यह एक इसका जो वाइर है वो भी हमने यहां से कॉंड्यूट में से लगा के यहां ले लिया है और इस पीकर का भी हमने यहां से कॉंड्यूट में डालके यहां से इस तरब से जो तीनो वाइर है वहमने जो बोक्स में ले लिया है तो यह जो वाइर है वह मारा पावर सप्लाई का अंपली वाइर का और दोनों वो स्पीकर के है तो अब हमे खनेक्शन कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा तो आप देख सकते हैं इसमें कुल छे वायर आती है तो जो ए रेड और ब्लेक वायर है यह मारा एंपलीफायर है उसका पावर सप्ला है और एक ज्यान रहे कि जो में रेड वायर है वो बेटरी की पोजिटिव होती है उसमें लगाना है और नेगेटिव है वो बेटरी के नेगेटिव में ही आना जोगी है तो इसी तरह आपको लगाना है अगर आप गलत लगा देंगे तो उसको नुक्सान भी हो सकता है या चले चलेंगा नहीं तो जो मारा कनेक्शन है वो अपको अच्छी तरह से करना है फिर जो और चार वायर है उसमें यह दो वायर है ग्रीन और ब्लू वह एक स्पीकर का है और यलो और सफेद वह एक स्पीकर का है तो इसमें आपको कोई कनेक्शन डायरेक्शन की जरूर नहीं आप कैसे भी लगा सकते हो तो आप उसमें कुछ ज्यादा कनेक्शन नहीं है तो मैं इस बोक्स में एम्प्लिफाय रख देंगे और फिर आपको मैं कनेक्शन करके दिखा दाओं तो आप देख लीजिए एक बार फिर से नहीं यहां से जो वायर है उसको निकाल के बीचे से लिया है और इसको यहां से लिया तो पेले हम इसको कनेक्शन कर लेते हैं तो हमने यह सारे कनेक्शन है वह कर लिए है अब देख सकते हैं यह हमारा खार सप्लाइट और एक स्पिकर का है और वह दूसरा धिकर का नहीं तो दूसरी नहीं सप लगे शब्rou सबूस्टस्य आप हमने इसको इसमे डाल दिया है तो और इस बोक्स को भी हमने इसमे रखा है जिस से यह ट्रेक्टर में GOOD इसको को नुक्सान शप्र और यह तकन भी इसको यह से लगा दिया है तो देख सकते हैं और अब मैं आपको यह सारा जो फिटिंग है वह करके दिखाता हूं एक बार अब हमने सारा कनेक्शन कर लिए है और बोक्स भी लगा दिया है और सारा जो फिट कर दिया है अब हमें चला के स्टार्ट करते देखेंगे और मैं आपको ज्यादा देर चला के नहीं दिखा सकता क्योंकि वीडियो में वह कुपी रैट आ सकता इसलिए तो हम देखेंगे अभी चालू करके तो यहां से आप इसके जो वल्यूम है वह बढ़ा सकते हैं यह इसका बास हो रहे है बास यह जो सारे फंक्शन है वह भी तो हम पेले इसकी को चालू करेंगे एक बार करेंगे और इससे अब देखेंगे चालू हो गया है तो भी में इसको चला के दिखाओंगा तो आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना शेयर करना और किसी को अगर पता नहीं चले इसमें कनेक्शन में तो आप बता सकते हैं कोमेंट में हम पूरा प्रेयस करेंगे आपको समझाने में तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में तन्यवाद कर दो है